नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल में और मैं गिरिराज सर। दोस्तों स्टार्ट करते हैं MCQ पार्ट नौ। अभी तक हमने टोटल अभी तक कितने पार्ट डिस्कस कर लिए? आठ डिस्कस कर लिए। अभी हमारा पार्ट आज का है नाइन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगर आप ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हैं या रिकॉर्डेड वीडियो लेना चाहते हैं किसी भी agriculture competitive exams के लिए, like ADA, SADO, RAEO, BHU, कोई भी एग्ज़ाम हो, उसके अगर आप live classes लेना चाहते हैं रिकॉर्डेड, तो आप हमारी एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। अगर आपको कुछ भी डाउट है regarding test series, online classes, अगर आपका कुछ भी डाउट है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम चैनल या फिर Twitter, Telegram channel, Facebook page या फिर ट्विटर हैंडल पर मुझसे सवाल पूछ सकते हैं, आपको मैं आंसर दे दूंगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप RAEO SADO की टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो जस्ट फोर नाइन नाइन में टोटल हंड्रेड टेस्ट हैं। टोटल हंड्रेड टेस्ट आप ले सकते हैं इसके अंदर। अभी तक टोटल ट्वेंटी फाइव टेस्ट हो गए हैं, एग्जाम होगा तब तक हंड्रेड टेस्ट हो जाएंगे। इसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और दोस्तों ऑफर चल रहा है अभी, स्टूडेंट के कहने पर ऑफर बारह तारीख को समाप्त हो गया था। स्टूडेंट के कहने पर बहुत अच्छा रेस्पॉन्स आया तो उनके कहने पर और आगे बढ़ा दिया गया है। आप पंद्रह सौ रुपये में कंप्लीट रिकॉर्डेड स्टडी मटेरियल ले सकते हैं, जिसके अंदर आपको सभी one seventy five plus video हैं, प्लस सभी सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल है पीडीएफ फॉर्म में। आप वो जस्ट पंद्रह सौ रुपये में ले सकते हैं। इसके लिए आपको टेन परसेंट डिस्काउंट भी है। इसके लिए आप अभ्यास टेन कूपन कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल करके आप टेन परसेंट डिस्काउंट भी ले सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जूट की खेती वाले क्षेत्रों में उसकी जगह सामान्य वैकल्पिक फसल है। दोस्तों जिन एरियाज़ के अंदर हम जूट बोते हैं उन उस क्षेत्र में हम दूसरी फसल अल्टरनेटिव क्रॉप कौन सी लेते हैं? In jute growing area the usual alternate crop तो कौन सी होती है दोस्तों? राइस। जैसे पश्चिम बंगाल है तो आपको पता है पश्चिम बंगाल में जूट का उत्पादन ज़्यादा होता है यहाँ पर, तो जूट के बाद यहाँ पर कौन सी क्रॉप ली जाती है? राइस। और राइस का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन ही आपको पता कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल के अंदर। क्वेश्चन नंबर टू है, which one of the following pair is not correctly match. निम्न में से कौन सा सही नहीं है? आपको बताना है नॉन जो भी यहाँ पर अलग अलग ऑप्शन दिए हैं कौन सा सही नहीं है। पहला क्वेश्चन है रिले क्रॉपिंग के बारे में। पहला क्वेश्चन यहाँ पर रिले क्रॉपिंग। तो रिले क्रॉपिंग का मतलब क्या होता है कि हम दूसरी फसल जो है उसकी कटाई से पहले पहली फसल की बुवाई करते हैं। ठीक है, अनुपज सस्यन जिसे कहते हैं कि कटाई से पहले बुवाई, sowing pulse and rice crop prior to harvesting, मतलब कटाई से, से पहले धान की फसल में दलहनी फसल की, मतलब धान की कटाई से पहले अगर हम पल्सेस की सोइंग कर देते हैं तो ये सही आंसर है। सेकंड है इंटरक्रॉपिंग। तो दोस्तों इंटरक्रॉपिंग क्या होता है? एक साथ दो फसलों को लगाते हैं। इंटरक्रॉपिंग क्या होता है? एक साथ दो फसलों को लगाते हैं, लेकिन लगाने का जो क्रम होता है वो क्या होता है? डेफिनेट रो अरेंजमेंट होता है। लेकिन यहाँ पर लिखा है व्हीट आफ्टर राइस, तो ये गलत हो गया।
ठीक है, ये गलत हो गया। इसके बाद तीसरा है मल्टी लेयर्ड, मतलब हमको अलग अलग जो होता है बहुमंजिला खेती, अलग अलग लेयर वाली, जैसे कोकोनट पेपर, तो आंसर ये भी सही है। फिर एकल सस्य सोल प्लांटिंग आलू, सिर्फ आलू की खेती करना सोल प्लांटिंग, तो यहाँ पर गलत कौन सा मैच है, not correctly, तो आंसर है बी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, मूंगफली की फसल में जब खूंटियाँ पैक्स मिट्टी में वृद्धि करती हैं तो वे बनाती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड पूछा गया है कि groundnut pecks when developed in the soil क्या बनाती है वो, तो इसका करेक्ट आंसर है क्या बनाती है, फ्रूट्स बनाती हैं। क्या बनाती हैं दोस्तों, fruits. Groundnut pecks when developed in the soil, जो पैक्स होते हैं फलियां, वो क्या बनाती हैं, तो आंसर है फ्रूट होता है। ठीक है, जैसे ग्राउंडनट के फ्रूट को हम लोमेंटम कहते हैं, क्या कहते हैं, लोमेंटम बोटनिकल, या फिर आपको नट मिलेगा कहीं कहीं पर, क्या होता है, नट। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, in soil science micelle stand for. Soil science दोस्तों मिसेल का मतलब क्या होता है, तो देखो मिसेल आपने देखा होगा ऐसे होते हैं, ठीक है, ये क्या होते हैं, इसके चारों ओर क्या होता है, ये नेगेटिवली चार्ज होते हैं, क्या होते हैं, नेगेटिव। इसके चारों ओर जो दूसरे आयनों को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, दूसरे आयनों को ऐसे अंदर नेगेटिव है तो बाहर क्या करेंगे, पॉजिटिव को अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल, क्या होते हैं, नेगेटिवली होते हैं, और जिनकी सी ई सी भी क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है, उच्च धनायन विनिमय क्षमता वाले होते हैं, जिनकी सी ई सी भी क्या होती है, ज़्यादा होती है। याद रखना मिसेल हमेशा नेगेटिव चार्ज पार्टिकल होता है। क्वेश्चन नंबर पांचवा पूछा गया दोस्तों, soil high in swelling clay with crack widely upon drying resulting in shrinkage, shearing and soil mass movement are characteristic. ठीक है, कि कुछ मिट्टियों में सूखा जब पड़ता है, ठीक है, जिन मिट्टियों में सूखने पर चिकनी मिट्टी अधिक होती है, सूखने पर क्या पड़ जाती हैं, दरारें पड़ जाती हैं, ठीक है, और उनमें सिकुड़ने और फैलने की क्षमता ज़्यादा होती है, ठीक है, और साथ साथ में क्या होता है, उनमें खिसकने की मूवमेंट होता है, सेल्फ मूवमेंट होता है, वो कौन सी मिट्टी होती है, तो आंसर है देखो वो काली मिट्टी होती है। कौन सी होती है, ब्लैक सॉइल होती है। आपसे पूछा जाए कि ब्लैक सॉइल जो होती है दोस्तों, इसमें सिकुड़ने और फैलने की क्षमता सबसे ज़्यादा होती है। याद रखना श्रिंकेज और शियरिंग की जो कैपेसिटी होती है वो सबसे ज़्यादा होती है ब्लैक सॉइल। और आपको पता है कि ब्लैक सॉइल किस ऑर्डर के अंतर्गत आती है, वर्टी सॉइल। ब्लैक सॉइल किस ऑर्डर के अंदर आती है, वर्टी सॉइल। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, फिर वर्टी सॉइल होगा, ठीक है। कभी कभी एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि सेल्फ प्लोइंग, ऐसे क्वेश्चन आता है, सेल्फ प्लोइंग की कैपेसिटी किस सॉइल के अंतर्गत होती है, सेल्फ प्लोइंग की कैपेसिटी, तो भी आंसर क्या होगा, ब्लैक सॉइल होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मिट्टियों में अतिरिक्त विलय फॉस्फेटिक उर्वरक मिलाने पर पौधे की वृद्धि प्रभावित होती है, क्योंकि अगर दोस्तों Addition of excess soluble phosphatic fertilizer to soil may affect the plant growth. अगर हम फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर ज़्यादा मिलाते हैं, ठीक है, फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर अगर मिट्टी के अंदर हम ज़्यादा मिलाते हैं तो क्या होगा, पीएच बढ़ेगी। पीएच बढ़ने से क्या होगा, देखो ऐसे तत्वों की कमी हो जाएगी जो कम पीएच पर उपलब्ध होते हैं, जैसे जिंक। यहाँ पर करेक्ट आंसर है तीसरा, reducing the availability of zinc. बात समझ में आ रही है? जिंक क्या होता है आपको पता है कि लो पीएच पर उपलब्ध होता है, तो यहाँ पर पीएच बढ़ जाएगी तो जिंक की अवेलेबिलिटी घट जाएगी। क्वेश्चन नंबर है, in order to assess the immediate fertility level of a given soil for potassium, which one of the following forms of the potassium present in soil, what one of the, तो इसको डायरेक्ट आप याद रखना ना, ये क्या होता है, एक्सचेंजेबल पोटेशियम के विनिमय पोटेशियम के लिए होता है। मिट्टी का निकटतम उर्वरता स्तर पोटेशियम की दृष्टि से मापने के लिए निम्नलिखित में से पोटेशियम के मिट्टी में मौजूद किस रूप को जांचना होता है? तो अब एक्सचेंजेबल विनिमय पोटेशियम, ठीक है, अगर हमको तुरंत मिट्टी का कोई नमूना है, उस नमूने में हमको इमीडिएटली तुरंत क्या करना है, पोटेशियम की मात्रा को जांचना है, तो आपको कौन सा टोटल पोटेशियम सोल्यूबल कौन सा जांचना है, तो विनिमयशील पोटेशियम को हमको जांचना होता है। क्वेश्चन नंबर आठ है, which one of the following fertilizer is least hygroscopic. ये एग्जाम में पूछा जाता है कि सबसे कम और सबसे अधिक, दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आर्द्रता ग्राही सबसे ज़्यादा कौन सा होता है, सबसे कम, तो यहाँ पर सबसे कम पूछा गया है कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट, ठीक है, अगर सबसे ज़्यादा पूछा गया तो अमोनियम नाइट्रेट, हाईली एक्सप्लोजिव होता है अमोनियम नाइट्रेट, हाईली हाइग्रोस्कोपिक होता है अमोनियम नाइट्रेट फर्टिलाइजर आपको पता है क्या होता है, हाईली हाइग्रोस्कोपिक होता है। और सबसे ज़्यादा क्या होता है इसमें, सबसे ज़्यादा एक्सप्लोजिव मतलब आग ज्वलनशील होता है, आग लगने की चांसेस ज़्यादा होते हैं। और सबसे कम वो कौन है, तो आंसर है calcium ammonium nitrate. Sorry sorry यहाँ पर आंसर क्या होगा, ये क्या पूछा है, which one of the following fertilizer the least hygroscopic. Question number आठ का आंसर पूछा गया कि सबसे कम, ठीक है ना, आठ ही है ना क्वेश्चन नंबर, सबसे कम के लीस्ट हाइड्रोस्कोपिक फर्टिलाइजर कौन सा होगा, ठीक है। तो दोस्तों इसका आंसर डाई अमोनियम फॉस्फेट होगा, गलती से बता दिया, ये है सबसे कम हाइड्रोस्कोपिक क्या है, तो आंसर है डाई अमोनियम फॉस्फेट। याद रखना क्या है, डाई अमोनियम, ये नहीं है, आंसर क्या है, सी है। और सबसे ज़्यादा क्या है, तो अमोनियम नाइट्रेट। सबसे ज़्यादा पूछा जाए तो आपको बताना अमोनियम नाइट्रेट, और सबसे कम पूछा गया तो आपको क्या बताना है, di ammonium phosphate. Question number nine है, the main objective of the growing intercrops with the main fruit crops. देखो फसलों के साथ जो फ्रूट है ना, फलदार जो क्रॉप्स होती है उनके साथ इंटरक्रॉप क्यों लगाते हैं, जैसे आम है, आम के बगीचे में, पपीता के बगीचे में हम इंटरक्रॉप्स लगाएँ, ठीक है, मुख्य फलदार फसल के साथ इंटरक्रॉपिंग क्यों लगाती, ताकि हमको क्या मिले, एडिशनल इनकम मिले, गेट एडिशनल इनकम, ठीक है, हमको एडिशनल इनकम मिले, अतिरिक्त आय मिले, इसके लिए क्या करते हैं हम आम के बगीचा में दूसरी फसल लगा दें बीच बीच में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है, कि आपको मैच the pair मिलाना है, ठीक है, मिलाते हैं match the pair. Organic fertiliser आपको पता है यूरिया क्या है, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है, ठीक है। इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर आपको पता है कौन सा है, इनऑर्गेनिक अमोनियम सल्फेट क्या है, इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है। बायो फर्टिलाइजर कौन सा है, तो आंसर है चौथा नंबर का एजोला है। और स्लो रिलीज कौन सा है, तो आइसोब्यूटाइल डायूरिया, ठीक है। अब बात आई बी डी यू ये है, तो आंसर क्या होगा, तो आप मैच कर लेना, मैंने आपको आंसर बता दिए। क्वेश्चन नंबर टेन है, विस्तार शिक्षा का विषय निम्नलिखित श्रेणियों में से किस में रखा जाता है? मतलब जो हमारी एक्सटेंशन है, which one of the categories of the discipline of extension education. तो एक्सटेंशन एजुकेशन क्या है, तो आपको पता है कि अप्लाइड बिहेवियरल साइंस, ठीक है, एक अनुप्रयुक्त व्यवहारिक विज्ञान है, अप्लाइड बिहेवियरल साइंस है कौन, एक्सटेंशन एजुकेशन। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित विस्तार कार्यक्रमों में से कौन सी योजना किसानों के लिए ऋण के साथ संबंध है? मतलब कौन सी यहाँ पर अलग-अलग एक्सटेंशन प्रोजेक्ट के नाम दिए गए हैं जिसमें कौन सी क्रेडिट, ठीक है, ऋण के साथ संबंधित है, किसानों को इसमें ऋण मिलता है। तो आंसर है इसका इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम, समन्वित ग्रामीण विकास योजना। क्वेश्चन नंबर है बारह है, डेपोक विधि का संबंध फसल उगाने किससे संबंधित है? तो डेपोक विधि आपको पता है धान में उपयोग करते हैं, नर्सरी लगाने की एक विधि है, किसके अंदर, पैडी के अंदर, ठीक। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, spreading varieties of groundnut are preferred in area receiving late rains in kharif season because, देखो ऐसे क्षेत्र में खरीफ मौसम में मूंगफली की फैलने वाली किस्मों को विलंब से प्राप्त वर्षा वाले क्षेत्रों में वरीयता दी जाती है। मतलब ऐसे क्षेत्रों में जहाँ पर बारिश लेट होती है उन क्षेत्रों में हम कौन सी वैरायटी लगाते हैं, स्प्रेडिंग। क्यों लगाते हैं? क्योंकि उनकी ड्यूरेशन ज़्यादा होती है, दे आर लॉन्गर ड्यूरेशन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, तम्बाकू में आपको पता है निकोटिन होता है, क्या होता है, निकोटिन। तो which one of the following parts of the tobacco plant synthesize nicotine, nicotine का सिंथेसिस कहाँ होता है? तो याद रखना निकोटिन का सिंथेसिस हमेशा निर्माण कहाँ होता है, रूट्स में होता है, पत्ती आंसर मत लगाना, यहाँ पर स्टोरेज होता है, पत्ती के अंदर क्या होता है दोस्तों, स्टोरेज होता है। आपसे पूछा गया सिंथेसिस कहाँ होता है, तो आंसर क्या लगाना है, रूट्स लगाना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, excessive development due to the increase in the number of cells, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कोशिकाओं की संख्या बढ़ने के कारण, ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे, हाइपरट्रोफी, ठीक है, हाइपरट्रोफी क्या बढ़ गया, तो आंसर है कोशिकाओं की संख्या बढ़ने के कारण। क्लियर है ना, एक मिनट सॉरी है ना, हाइपरप्लेजिया होगा इसका आंसर, हाइपरट्रोफी नहीं हाइपरप्लेजिया। क्या पूछा है, excessive development due to the increase in number of cells, अगर कोशिकाओं की संख्या बढ़ जाती है, क्वेश्चन ये है अनियंत्रित वृद्धि होना कोशिकाओं की संख्या बढ़ने के कारण, किसके कारण, कोशिकाओं की संख्या ना, साइज नहीं बढ़ रही, क्या बढ़ रहा है, नंबर। अगर नंबर बढ़ेगा तो दोस्तों हाइपरप्लेजिया है, अगर साइज बढ़ता है, साइज, तो क्या होता है, हाइपरट्रोफी। अगर साइज बढ़ता है तो आंसर होता है हाइपरट्रोफी। अगर यहाँ पर कह रहा है क्या बढ़ना है, तो आंसर है नंबर बढ़ना, तो नंबर आंसर क्या आएगा, हाइपरप्लेजिया। क्या आएगा आंसर, हाइपरप्लेजिया आएगा।
अगर ऐसा बोला गया होता कि साइज बढ़ने के कारण, साइज आकार बढ़ने के कारण, किसके कारण, आकार बढ़ने के कारण क्या होगा, तो आंसर क्या होता फिर हाइपरट्रोफी। यहाँ पर बोला गया नंबर बढ़ने के कारण, तो आंसर हाइपरप्लेजिया। किस फसल को अधिक चूना की आवश्यकता होती है, तो इसका करेक्ट आंसर है सोयाबीन और शुगर बीट को क्या होती है, लाइम की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है। The mineral chlorite has extra layer, आपको पता है जो क्लोराइड मिनरल होता है, ठीक है, क्लोराइड मिनरल ये क्या होता है, टू वन वन वाला होता है, आपको पता होगा टू वन वन वाला। तो इसमें एक वन अतिरिक्त लेयर होती है, उस लेयर कौन सी होती है, तो आंसर है ब्रूसाइट लेयर होती है, मैग्नीशियम की ब्रूसाइट लेयर होती है। क्वेश्चन नंबर 19 में पूछा गया है which one of the following minerals has a main source of boron in soil. ठीक है, बोरोन का सोर्स क्या होता है, तो आपको पता है बोरोन का जो निकलता है किससे मिलता है, तो ये होता है टर्मिनल। बोरोन का सोर्स क्या होता है, टर्मिनल पायरुलोसाइड, तो एम एन का होता है। क्वेश्चन नंबर 20 है, एक सुधरी क्रिया के स्वीकारक को निम्नलिखित श्रेणियों के अंदर रखा जाता है। Consider the following category जो adopters of a improved practice, मतलब जो अडॉप्टर्स की अलग अलग स्वंगीकारों की अलग अलग श्रेणियाँ होती हैं। ठीक है, तो कौन कौन सी होती है आपको पता है। सबसे पहले टेक्नोलॉजी को कौन अडॉप्ट करता है, इनोवेटर्स, जो कि ढाई परसेंट ही होते हैं इनोवेटर्स। ठीक है, इनोवेटर्स के बाद कौन होता है, अर्ली अडॉप्टर्स, फिर अर्ली मैच्योरिटी, फिर इसके बाद अर्ली अडॉप्टर्स, इसके बाद अर्ली मैच्योरिटी आएगा ये वाला, फिर लेट मैच्योरिटी और लेगार्ड्स। तो ऑप्शन क्या क्या होंगे, तो ऑप्शन देखो ऐसे होंगे, इसको मान लेते हैं पांचवा ऑप्शन, तो सबसे पहले कौन आएगा, पांचवा, फिर कौन सा आएगा, दूसरा आएगा, फिर कौन सा आएगा, ठीक है, देखो सबसे पहले कौन सा आएगा, पांचवा आएगा, फिर पांचवे के बाद कौन सा आएगा, दूसरा आएगा, सॉरी पांचवे के बाद पहला, पहले के बाद ये दूसरा, तीसरा, चौथा, ये आएंगे। ठीक है, ये वाला ऑप्शन आएगा। क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित चूना वाले पदार्थों के उदासीकरण मान, मतलब लाइम सबसे ज़्यादा न्यूट्रलाइजिंग वैल्यू किसकी होती है दोस्तों, सबसे ज़्यादा वो किसकी होती है, कैल्शियम ऑक्साइड की होती है ये, फिर इसके बाद कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, फिर क्या होता है कैल्शियम मैग्नीशियम कार्बोनेट, फिर calcium carbonate. Question number 22, यहाँ पर अपने को मिलाना है मैच the pair. ठीक है, आप सबको पता है कि खैरा डिजीज, धान की जो खैरा बीमारी होती है किससे होती है, तो जिंक की कमी से होती है। ठीक है, फिर ब्राउनिंग ऑफ कॉलीफ्लावर या फिर विप्टेल ऑफ कॉलीफ्लावर, तो आपको पता है किससे होती है, एमओ की कमी से होती है। फिर पर्पल कलरेशन ऑफ मेज, ठीक है, मक्का की पत्तियों में पर्पल कलर आना किसके कारण होता है, फॉस्फोरस की कमी से। फिर फायरिंग ऑफ टोबैको लीव्स किसके कारण होता है, पोटेशियम की कमी से। ठीक है, मैंने आपको चारों आंसर बता दिए। ये किससे जुड़ेगा, तो इससे जुड़ेगा, ये किससे, इससे जुड़ेगा, पर्पल कलर फॉस्फोरस, ठीक है, इसका टोबैको पोटेशियम।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में पूछा गया है which one of the pre emergence, ठीक है, कौन सा प्री इमरजेंस है ना, प्री इमरजेंस क्या है आपको बताना है, हर्बिसाइड का ग्रुप है, तो कौन सा है, तो आंसर एलाक्लोर और पेंडामेथिलिन क्या है, तो आंसर है प्री इमरजेंस है। कौन कौन से, एलाक्लोर एंड पेंडामेथिलिन, ठीक, एक मिनट आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या है, alachlor and pendimethalin. Question number अगला पूछा गया which one of the following minerals है the least weatherable, सबसे लीस्ट वेदरेबल है ना, न्यूनतम, ठीक है। लीस्ट वेदरेबल का मतलब क्या है कि जिसमें वेदरिंग क्या होती है, मृदा में निम्नलिखित में से कौन सा एक खनिज है न्यूनतम अपचयशील, लीस्ट वेदरिंग होता है, ठीक है ना। तो लीस्ट वेदरिंग का तो आंसर क्या आएगा, आंसर देखो क्वार्ट्ज, सबसे कम वेदरिंग किस, इसका मतलब क्या है कि सबसे कम वेदरिंग किसमें होती है, तो इसमें होती है। सबसे ज़्यादा तेज़ी से वेदरिंग किसमें होता है, कैल्साइट में। अगर आपसे पूछा है कि वेदरिंग सबसे आसानी से किसमें होती है, कैल्साइट में होती है, लेकिन यहाँ पर क्या पूछा गया है, न्यूनतम, धीरे धीरे कौन टूटता है सबसे न्यूनतम, तो आंसर है क्वार्ट्ज। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, ये थोड़ा लेवल का है, ठीक है ना। यहाँ पर पूछा गया है rock phosphate plus phosphoric acid, ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं, तो ये दोनों मिलके बनाते हैं दोस्तों concentrated phosphoric acid. Question number B, rock phosphate, phosphoric acid, nitrate, ammonia, ये सब मिलके बनाते हैं nitrophosphate. Ammonia, gypsum, C O two, ये मिलके बनाते हैं अमोनियम सल्फेट, और यूरिया को बनाया जाता है, आंसर है अमोनिया सी ओ टू। तो देखो थोड़ा लेवल है लेकिन कभी ना कभी एग्जाम में पूछे जाते हैं। यूरिया का तो आपको पता है, पूछा जाता है कि यूरिया को किससे बनाया जाता है, दो चीज़ों का आपस में रिएक्शन कराते हैं, दो गैसों का, अमोनिया और सी ओ टू का, तो हमको पता होना चाहिए थोड़ा लेवल, ठीक है। यहाँ पर अलग अलग जीन्स दिए हैं, ठीक है ना। ऐसे नोरेन टेन हमको मिलाना है कि नोरेन टेन है ये किससे संबंधित है, तो देखो नोरेन टेन जो होती है आपको पता है किससे संबंधित है, गेहूँ से, ठीक है। गेहूँ में क्या, बौनेपन के लिए इससे संबंधित है, ठीक है। फिर ओपिक टू ये किससे संबंधित है, मक्का से, मक्का में प्रोटीन की क्वालिटी से। फिर डी जी ओ जैन राइस है, ये किससे संबंधित है, तो आंसर ये संबंधित है धान में बौनेपन के लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट है एल आर जीन, ये संबंधित है गेहूँ से, जो कि पक्सीनिया रिकोंडेटा ब्राउन रस्ट जो होती है उसके लिए रेजिस्टेंट जीन होती है, याद रखना किसके लिए, लीफ रस्ट या फिर ब्राउन रस्ट के लिए रेजिस्टेंट जीन होती है। Question number twenty seven, in a communication process information flow through the following four element. आपको जब भी सूचना का प्रभावित होती है, ठीक है, तो सबसे पहले क्या होता है, सोर्स, ठीक है, यहाँ पर सोर्स क्या होगा, कम्युनिकेटर, बोलने वाला, ठीक है। दूसरे नंबर पर क्या होगा, मैसेज होगा। तीसरे नंबर पर क्या होगा, ठीक है, फिर चैनल होगा दूसरे पर, फिर क्या होगा, मैसेज, और सबसे आखिरी में कौन होंगे, ऑडियंस होंगे। तो सबसे पहले नंबर पर कौन आता है, कम्युनिकेटर आता है। सबसे पहले नंबर पर कौन आएगा, तो कम्युनिकेटर आएगा, फिर कौन आएगा, चैनल आएगा, फिर कौन आएगा, मैसेज आएगा, फिर कौन आएगा, ऑडियंस आएंगे, इस प्रकार, ठीक है। सबसे देखो पहले आता है बोलने वाला, फिर चैनल आता है कि जो मैसेज किससे जा रहा है, फिर मैसेज, फिर ऑडियंस।
यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है, मैं वही कौन सा पेयर सही से मैच नहीं है, तो आपको पता है फो पोर्सो मिलेट चीना का साइंटिफिक नेम क्या होता है, पेनिकम मिलियसम होता है। कोडो का साइंटिफिक नेम तो आंसर है फॉस्फेलम स्क्रेबुल सही है। इटालियन मिलेट तो आंसर है, तो इटालियन का यहाँ पर गलत नाम दीजिए, इटालियन का नाम क्या है, गलत है। फिंगर मिलेट ये भी सही लिखा है, इल्यूशन कोराकोना, तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर क्या है, one four one two four, three option गलत है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, question number twenty nine, twenty nine में पूछा गया है if the land utilisation index L U I, ठीक है, किसी फसल का पॉइंट फाइव जीरो है, ठीक है, तो फसल की अवधि ड्यूरेशन क्या होगी। कुछ भी नहीं करना, तीन सौ पैंसठ से इसको गुणा करना है, ठीक है, तीन सौ पैंसठ से लगभग आएगा one eighty two point five, तो इसको लिख सकते हैं हम वन एट्टी थ्री, ठीक है, तो इसका आंसर है one eighty three. Question number thirty, फिर से मैच द पेयर, मैं मैच द पेयर इसलिए देता हूँ दोस्तों आपको ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन मिले। एक ऑप्शन, एक क्वेश्चन में चार क्वेश्चन मिलते हैं हमको। देखो जिप्सम है तो आपको पता है जिप्सम क्या है, तो जिप्सम एक कैल्शियम फर्टिलाइजर है। जिप्सम क्या है, कैल्शियम फर्टिलाइजर है। सत्रह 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 क्या है, तो एक प्रकार का कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर है। सरपेंटाइन क्या है, तो सबको पता है सरपेंटाइन क्या है, मैग्नीशियम का फर्टिलाइजर है। चिलेट क्या है, तो माइक्रोन्यूट्रिएंट फर्टिलाइजर है। तो ये सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, अभी तक हमने तीस क्वेश्चन देखे हैं, इनमें पैथोलॉजी के थे, एग्रोनॉमी और सॉइल साइंस। अब यहाँ पर ब्रीडिंग के क्वेश्चन, सीड टेक्नोलॉजी का क्वेश्चन है। The growing point of the embryo which give rise to the shoot और above the ground part of the plant can be term. मतलब जब बीज का अंकुरण होता है ना, ठीक है, एम्ब्रो से ऊपर जो पार्ट निकलता है जिससे क्या बनता है, तना बनता है, क्या बनता है, तना, सूट बनता है, ठीक है। तो इस किससे बनता है, तो आंसर एपिकोटाइल से। किससे बनता है, एपिकोटाइल के द्वारा बनता है। अब यहाँ पर पूछा गया है कि गेहूं की स्ट्राइप रस्ट बीमारी किससे होती है। स्ट्राइप रस्ट का मतलब येलो रस्ट, तो किससे होती है, पक्सीनिया ग्रामिनिस स्टीफॉर्मिस, ऑप्शन बी है। इसी को हम क्या कहते हैं, येलो रस्ट कहते हैं। येलो रस्ट बीमारी किससे होती है, पक्सीनिया ग्रामिनिस स्टीफॉर्मिस से होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, साल्टेशन में पार्टिकल का साइज कितना होता है, पॉइंट वन से लेके पॉइंट फाइव होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, दो अलग अलग जीन की एलील के बीच के अंतर इंट्रैक्शन को क्या कहते हैं, ठीक है, interaction between the alleles of two different loci. तो दोस्तों इसका आंसर होता है एपिस्टेटिस। क्या होता है, दो जीन की अलग अलग एलील के बीच में इंट्रैक्शन को क्या कहते हैं हम, तो एपिस्टेसिस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, अगर आपको ये कठिन लगता है तो आप डायरेक्ट इसको लिख लें और याद कर लें, ये एग्जाम में पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर है, the fatty acid that is specific to the seed of oil brassica species, ठीक है ना, कि जो ब्रेसिका स्पीसीज जैसे मस्टर्ड है, ठीक है ना, उनके तेल में एक विशेष प्रकार का फैटी एसिड पाया जाता है। जैसे सरसों में तो आपको पता है कौन सा होता है, इरुसिक एसिड। कौन सा होगा, इरुसिक एसिड होगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, average diameter of bulbet of onion not less than, मतलब जो प्याज होता है, ठीक है, प्याज के सल का व्यास किससे कम नहीं होना चाहिए, टू सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, पादप ऊतक यंग जिसका उपयोग इनविट्रो कल्चर में होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको समझ नहीं आता तो आप इसको कॉपी में लिख लें और याद कर लें, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जामों में पूछा गया है कि पादप का वह भाग जिसका उपयोग हम टिश्यू कल्चर तकनीक में इनविट्रो कल्चर में करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे एक्सप्लांट कहते हैं। क्या कहते हैं उसे हम? एक्सप्लांट कहते हैं। The plant tissue और organ excised and used for in vitro culture, क्या कहते हैं उसे हम? एक्सप्लांट कहते हैं। पादप एक्सप्लांट में देखो कुछ भी हो सकता है, लीफ हो सकती है, ठीक है, सूट तना हो सकता है, रूट हो सकती है, पोलन ग्रेन हो सकता है, मतलब पादप का कोई भी भाग जिसका उपयोग करके टिश्यू कल्चर में हम एक नया प्लांट बनाते हैं उसे एक्सप्लांट कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, वह वैरायटी क्या कहलाती है जिसे किसान लंबे समय से उगाता है और जिसके बारे में उसको अधिक जानकारी होती है? मतलब किसान क्या करते हैं, कुछ ऐसी ट्रेडिशनल वैरायटी उगाते हैं। The variety that has been traditionally cultivated and evolve by the farmers और ए वाइल्ड रिलेटिव और लैंड रेसेस is common knowledge. मतलब किसान बहुत पुरानी वैरायटी उगा रहे हैं अपने खेतों में, ठीक है, तो दोस्तों उसको क्या बोला जाता है? फार्मर वैरायटी। उस वैरायटी को फिर क्या कहते हैं हम? फार्मर वैरायटी कहते हैं, ऐसी वैरायटी जिनको किसान लंबे समय से उगाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, लैंगिक जनन में नर व मादा के युग्मक के मिलन को क्या कहते हैं? Fusion of male and female gamete. Male and female gamete के फ्यूजन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसे क्या कहते हैं? फर्टिलाइजेशन कहते हैं। सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, the correct sequence of cell division. ठीक है, सेल जो डिवीजन होते हैं उनका क्रॉप ड्यूरेशन के आधार पर, अवधि के आधार पर, किसके आधार पर? अवधि के आधार पर सही क्रम क्या है? ठीक है, तो अवधि के आधार पर देखो सबसे बड़ा कौन सा होती है? प्रोफेज होती है, फिर मेटाफेज होती है, फिर टीलोफेज होती है, फिर एनाफेज। एनाफेज सबसे छोटी होती है, ये सबसे बड़ी होती है। ठीक है, तो यहाँ पर मैच कर लें, प्रोफेज मेटाफेज ये है फिर तीसरे नंबर का, प्रोफेज मेटाफेज टीलोफेज एनाफेज सही है। फोर्टी वन, वह रसायन क्या कहलाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ठीक है, इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दिए, एग्जाम में आप डायरेक्ट लिख लेना अपनी कॉपी में, इनको याद कर लेना, एग्जाम में ज़्यादा पूछे जाते हैं। वह रसायन क्या कहलाता है जिसका उपयोग नर बंध्यता उत्पन्न करने में किया जाता है? The chemical which are use to induce the male sterility in crop plant it is called, तो उसे हम कहते हैं गैमेटोसाइड। अब म्यूटाजन मत लगा देना गलती से ना कि म्यूटाजन कहते हैं, नहीं, ठीक है, म्यूटाजन नहीं कहते, क्लियर है, म्यूटाजन, म्यूटाजन, म्यूटाजन क्या होते हैं दोस्तों? ये म्यूटेशन उत्पन्न कराते हैं। क्या कराते हैं? म्यूटेशन। लेकिन यहाँ पर क्या पूछा गया है, ऐसे रसायन जो मेल स्टेरिलिटी उत्पन्न कराते हैं उन्हें क्या कहते हैं? गैमेटोसाइड कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर 42, एक पादप के परागकणों का उसी पादप के दूसरे पुष्प की वर्तिकाग्र पर पहुंचना, means the pollen from the flower of a one plant falls on the stigma of the other flower of the same plant. जैसे मक्का है अपन समय, ठीक है, ये मक्का का फीमेल पार्ट होता है यहाँ, ठीक है, यहाँ क्या होती है, स्टिग्मा होती है। एक ही प्लांट की बोला ना कि एक ही प्लांट के पोलन ग्रेन एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पहुँचना, यहाँ से परागकणों का यहाँ पहुँचना, प्लांट एक ही है, ठीक है, यहाँ से यहाँ पहुँचना, तो इसे क्या कहते हैं दोस्तों, तो इसे जीनोटोगैमी कहते हैं। लास्ट ईयर पीएससी में पूछा था साइंस में, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीएससी 2019 में पूछा था ये वाला क्वेश्चन कि एक ही प्लांट के दो फ्लावर के बीच में पोलिनेशन होता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे हम जीनोटोगैमी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 43 है, the sum total of the genes present in the random mating population of a given time it is called. तो दोस्तों इसे जीन पूल कहते हैं। इसका करेक्ट आंसर जर्म प्लाज्म भी है। जर्म प्लाज्म और जीन पूल दोनों एक ही चीज़ होते हैं, दोनों करेक्ट ऑप्शन है, जीन पूल और जर्म प्लाज्म दोनों आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 44 है, flaring of square in cotton. कपास में जो फ्लेयरिंग स्क्वायर नाम का सिम्टम्स होते हैं किस किस वोलवोम के कारण होते हैं, तो स्पॉटेड वोलवोम के कारण होते हैं। अगर ऐसा पूछा होता डबल सीड फॉर्मेशन तो पिंक वोलवोम, ठीक है। सर्कुलर होल पूछा होता कि सर्कुलर होल किससे बनते हैं, तो आंसर है अमेरिकन वोलवोम, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है, C, spotted bollworm. Question number 45 है, the form of sugar found in large amount in the germinated seed is known as the, मतलब अंकुरित बीजों में कौन सी शुगर अधिक मात्रा में पाई जाती है, तो इसका आंसर होता है माल्टोज। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, अंकुरित बीजों में कि कौन सी शुगर सबसे ज़्यादा होती है, माल्टोज। क्वेश्चन नंबर है, the brassica species which is commonly called as the Banarasi rye. Banarasi rye का नाम क्या है, Brassica nigra. Question number 47 है, ग्रो आउट टेस्ट किसके परीक्षण के लिए करते हैं, तो आंसर है जीओटी जो टेस्ट होता है, जीओटी टेस्ट याद रखना आप, जेनेटिक प्यूरिटी के लिए होता है। किसके लिए होता है, जेनेटिक प्यूरिटी के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 48 है, बीज रहित अंगूर किस रसायन से उत्पन्न किए जाते हैं, the chemical by which seedless grapes are induced, तो आंसर है जिब्रेलिन। किसके द्वारा, जिब्रेलिन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 49 है, I C P H eight is a pigeon pea hybrid is released. आपको पता है आई सी पी एच ये क्या है, अरहर का मतलब तुअर दाल का, ठीक है, क्या है, पहला हाइब्रिड है, ठीक है, फर्स्ट हाइब्रिड है। कहाँ से निकला है, इक्री सेट से। आपको पता है कहाँ से, इक्री सेट से निकाला, कब, 1991 में, ठीक है। इक्री सेट का अरहर का प्रथम हाइब्रिड है, ठीक है, आपको याद रखना ये तुअर का क्या है, फर्स्ट हाइब्रिड है, तो 1991 में रिलीज हुआ है। क्वेश्चन नंबर 50 है, पी आर एस टेन इन राइस हाइब्रिड, ठीक है, ये आपको पता है पूसा राइस हाइब्रिड टेन जो है धान का हाइब्रिड है, ठीक है। तो इसका रिलीज कब हुआ है? तो आंसर है सन 2000 में। ये कब रिलीज हुआ है? तो आंसर है सन 2000 में रिलीज। आई होप आपको सभी क्वेश्चन 50 समझ में आए होंगे। यहाँ पर देखो सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन, एग्रोनॉमी के भी हैं, ब्रीडिंग के भी थे, ठीक है, पैथोलॉजी, एंटोमोलॉजी, सीड टेक्नोलॉजी की, सोइल साइंस, सभी के क्वेश्चन थे, हॉर्टिकल्चर का भी क्वेश्चन थे। तो अपना मेरा मकसद रहता है कि आपको सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन, ठीक है, थोड़े टफ क्वेश्चन रहते हैं तो आप अपना लेवल थोड़ा बढ़ाइए, है ना, क्योंकि क्या है इजी क्वेश्चन तो सभी को आते हैं। इजी क्वेश्चन में आपको पीईटी की वाले इजी क्वेश्चन पढ़ाऊँ कि खैरा बीमारी क्या होती है, तो उससे मतलब नहीं है ना। थोड़ा लेवल अपना बढ़ाएंगे तो क्या होगा, एग्जाम में अपने को फ़ायदा होगा। तो मैं आपको अच्छे वाले क्वेश्चन देता हूँ, अगर आपको नहीं आते हैं तो आप क्या करें, उनको सिंपल अपने रजिस्टर में लिख लिया करें, उनको याद कर लिया करें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं वो। आप अब यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों को भी बताएं कि यहाँ पर डेली क्या होती है, क्वेश्चन प्रैक्टिस होती है। अभी ये हमारा कौन सा पार्ट था, नाइन पार्ट था, आपको पता है। तो अगर नाइन पार्ट को अपन मल्टीप्लाई करते हैं पचास से तो लगभग कितने हो गए, चार सौ पचास क्वेश्चन हो गए आपके पास अवेलेबल, ठीक है। तो आप चैनल को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।